किडनी रोगियों को हमेशा उनका आहार उनकी रिपोर्ट के ही हिसाब से दिया जाता है। कई बार उन्हें ऐसे आहार दिए जाते हैं जो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं होते और कई बार उन्हें उन सभी आहारों से परहेज होता है जो उन्हें खाने में बड़े ही पसंद होते हैं। लेकिन क्या किया जाए, किडनी में खराबी होने के कारण मरीज को सबसे पहले अपने आहार में कुछ बदलाव करने होते हैं। आज हम आपको अपने channel kidney treatment without dialysis में इस बात की जानकारी देंगे कि क्या किडनी रोगी अंकुरित दाल का सेवन कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। अंकुरित अनाज का सेवन कई लोग करते हैं और इसके आपके शरीर के लिए कई सारे फायदे होते हैं। इसमें protein, fibre, magnesium, potassium, zinc, phosphorus, mineral, antioxidant, copper, vitamin A, B, vitamin C, vitamin E जैसे पोषक तत्व भी पाए जाते हैं जो आपके शरीर में इन चीज़ों की कमी को पूरा करते हैं। जिसमें सबसे पहले नंबर पर है अंकुरित अनाज में fiber की प्रचुर मात्रा पाई जाती है, जिससे आपका डाइजेशन सिस्टम ठीक रहता है। दूसरा, इसका सेवन आपके बढ़ते वजन को कम करने में मदद करता है। तीसरा, अंकुरित अनाज का सेवन आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाए रखता है। चौथा, इसका सेवन आपके आंखों के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। पांचवा, अंकुरित अनाज में potassium और magnesium पाया जाता है, जिससे आपका ब्लड प्रेशर सामान्य रहता है और इससे आपकी किडनी भी ठीक से अपना काम कर पाती है। तो वहीं अगला फायदा कि साथ ही ये आपके हार्ट को ठीक रखने में मदद करता है। लेकिन बात अगर किडनी के मरीजों की करें तो किडनी के मरीज इसका सेवन नहीं कर सकते, क्योंकि अंकुरित अनाज में potassium की मात्रा अधिक होती है, जो कि डैमेज किडनी के लिए हानिकारक हो सकता है। इसलिए किडनी रोगी इसका सेवन ना ही करें। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए, चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पर अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा।